ये है एक और C O two powered air pistol. इसके लिए आपको इंडिया में लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखते रहिए। अब इसका जो बॉक्स पैकिंग है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये है Crosman S N R three five seven और इस प्रकार के जो रिवॉल्वर्स है मुझे काफ़ी पसंद आते हैं, खास करके जिसमें आपको इस प्रकार के शेल्स डालना पड़ता है। अब ये जो शेल्स है ये असली नहीं है, नकली है। इनफैक्ट ये जो revolver है ये भी असली नहीं है बल्कि नकली है, लेकिन ये टॉय भी नहीं है। कहने का मतलब ये है कि ये C O two powered air revolver है। और देखिए इसका जो लुक एंड फिनिशिंग है एकदम रियल revolver की तरह ही दिखता है। और इसका जो हैंड फील है, मतलब कि जो वेट है वो भी वैसा ही है जैसे कि रियल रिवॉल्वर्स का होता है। तो ये देखिए, ये है revolver. यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि this is not a toy. और इसका जो फिनिशिंग है मुझे खास करके काफ़ी पसंद आया। ये जो पार्ट है ये मेटल का बना हुआ है। ये जो पार्ट है ये पॉलीकार्बोनेट मटेरियल से बना हुआ है और ये इस प्रकार के हैमर के साथ में आता है। अब ये फ़िलहाल लॉक है, तो इसे अनलॉक करने के लिए यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है। अब ये अनलॉक हो गया है। ये देखिए जो हैमर है ये पीछे आ गया है एंड मैं फायरिंग कर सकता हूँ। तो वैसा ही फील देता है जैसे कि एक्चुअल revolver देता है। और ये है ट्रिगर, और ये जो पार्ट है इसे आप आगे पुश कर सकते हैं और ये जो सिलेंडर है इसे आप खोल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये बुलेट्स हैं, इसे मैं बाहर निकालता हूँ। असली बुलेट्स की तरह दिखते हैं लेकिन ये बुलेट्स नहीं है बल्कि शेल है। इसके अंदर ये जो होल आप देख रहे हैं इसके अंदर आपको BB's डालना है। तो इस प्रकार के छः शेल्स हैं और ये जो चीज़ है इसे प्रेस करके आप जो शेल्स है उसे इजेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर दो टाइप के शेल्स दिया हुआ है, वो इसलिए क्योंकि अगर आप यहाँ पर बॉक्स पर देखें इस पर आप BB's भी यूज़ कर सकते हैं, राउंड BB's, या फिर अगर आपको Pellets यूज़ करना है तो Pellets भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोनों ऑप्शंस अवेलेबल है, उसके लिए अलग अलग टाइप के शेल्स दिया हुआ है। अकॉर्डिंगली आपको जो शेल्स है वो यूज़ करना है। तो फ़िलहाल मैं ये जो सिलेंडर है इसके अंदर ये जो शेल्स है ये डाल देता हूँ। वैसा ही फील आता है जैसा कि आप रियल revolver यूज़ करते हैं। ये देखिए, वैसे मैं आपको फिर से बता दूं कि जो शेल्स है ये हॉलो है, इसके अंदर आपको या तो BB's डालना है या फिर जो Pellets है वो डालना है। तो दो टाइप के शेल्स दिया हुआ है। ये डालने के बाद आप इसे बंद कर सकते हैं और ये अब फायरिंग के लिए तैयार है। ये देखिए किस प्रकार से जो सिलेंडर है ये रोटेट होता है और जो नेक्स्ट बुलेट है वो लोड होता है। और ये जो हैमर है ये at the same time hit भी करता है ताकि फायरिंग भी हो जाए। ये है रियर साइट, ये है फ्रंट साइट, और इसमें आपको CO2 डालना है। उसके लिए ये जो पार्ट है ये देखिए ये इस प्रकार से खुल जाता है और इसके अंदर आपको CO2 capsules डालना है। और यहाँ पर ये स्क्रू मैकेनिज्म दिया हुआ है इसे मैं पीछे घुमा देता हूँ ताकि आसानी से जो CO2 capsules है वो मैं डाल पाऊँ। इसमें आप ये देखिए इस प्रकार के Pellets यूज़ कर सकते हैं। अब जो Pellets है इनसे आपको काफ़ी बढ़िया एक्यूरेसी मिल जाएगी, क्योंकि ये या तो फ्लैट होंगे या फिर थोड़ा सा कर्व टाइप के होंगे या फिर पॉइंटेड होंगे। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप अगर चाहें तो इसमें ये जो BB's है इसे यूज़ कर सकते हैं। BB's बॉल बेयरिंग की तरह है, स्टील BB's। और BB's का डिसएडवांटेज ये है कि ये कर्व मारते हैं, जैसे बॉल क्रिकेट में कर्व मारता है उसी प्रकार से लॉन्गर डिस्टेंस में ये कर्व मारने वाले हैं। तो Pellets आपको बेहतर एक्यूरेसी देने वाला है। और आपको ये CO2 capsule 12G के यूज़ करना है इस air revolver को पावर करने के लिए। तो इस प्रकार का है ये सिलेंडर, CO2 cylinder, और ये जो पार्ट है ऊपर का ये पंचर होगा जब इसके अंदर जाएगा। तो यहाँ पर अंदर एक नोज़ल है, आपको ये इस प्रकार से डालना है। अब ये देखिए जो सिलेंडर है ये प्रॉपरली यहाँ पर फिट हो गया है और मुझे इसे टाइट करना है। एक हिस साउंड मुझे सुनाई देगा, मतलब कि जो सिलेंडर है ये पंचर हो गया है और मुझे थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइट करना है ताकि जो हिस साउंड है वो बंद हो जाए। तो चलिए ट्राई करते हैं। ये देखिए छोटा सा हिस साउंड मुझे सुनाई दिया था और मैंने इसे टाइट कर दिया है। अब मुझे कोई भी हिस साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, मतलब कि ये अब प्रॉपरली लोड हो गया है। और अब मैं फायरिंग कर सकता हूँ और एक फायर करके देखते हैं। ये देखिए, तो ये एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप जो हैमर है इसे पीछे मूव कर सकते हैं ताकि ये इस लॉक पोजीशन में आ जाए और फिर आप फायरिंग कर सकते हैं। फिर से फायर करते हैं, ये देखिए। और जब आप फायर करते हैं तो ये जो सिलेंडर है ये रोटेट होता है। वैसे अगर आप मैनुअली रोटेट करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं, जैसे कि रियल रिवॉल्वर्स में होता है। फिर से मैं बता दूं, ये रियल revolver नहीं है, लेकिन इसे आपको संभाल कर यूज़ करना है, ये शो ऑफ के लिए नहीं है। तो ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग air revolver है और इसके लिए भी आपको इंडिया में लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको इसे संभाल कर यूज़ करना है, ये शो ऑफ के लिए नहीं है। इन प्रैक्टिस के लिए या फिर फिल्मों में आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। दोस्तों ये revolver आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। देखते रहिए।